अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं Global Crux, मैं हूं कमर अली। नाजरीन, मकबूजा वादी के अंदर, इंडियन ऑक्यूपाइड kashmir के अंदर एक मुट्ठी भर मुजाहिदीन का ग्रुप, जिसने पिछले बारह दिनों से Modi सरकार और Modi की इस फ़ौज के नाक में ऐसा दम करके रख दिया हुआ है कि Modi एक ऐसा कदम उठाने पे मजबूर हो गया है कि जिसको जिसको सुन के हर कोई परेशान और हैरान हो गया है कि ये किस किस्म का कदम Modi सरकार बुखलाहट में, परेशानी में उठा रही है कि उसने मज़ीद नौ लाख फ़ौज होने के बावजूद मज़ीद और ट्रूप्स वहाँ भेजने का ऐलान कर दिया है और उसने वहाँ पे क्या क्या डिप्लॉयमेंट कर दी है, किस किस किस्म का असला, बारूद, जहाज़, हेलीकॉप्टर्स, पता नहीं क्या क्या कुछ उन मुट्ठी भर मुजाहिदीन के ख़िलाफ़ वहाँ पहुँचा दी है। जो जिस तरह मैंने अपनी आखिरी वीडियो में भी आपको बताया था, जो पुंछ के जंगलों में कि जिनका पूरा रेडियस तकरीबन दस से बारह किलोमीटर नहीं है नाजरीन, उसके अंदर वो छुपे हुए हरकत थ्री वन थ्री के वो मुजाहिदीन जिनके ऊपर अल्लाह पाक की ख़ास नुसरत है कि वो निकलते हैं बाहर और एक वो गुरिल्ला वॉरफेयर का एक खामोशी से ऑपरेशन बनाते हैं, जाते हैं, इनको ठोकते हैं और वापस आके जंगल के अंदर छुप जाते हैं और अगले दिन फिर उसी तरह उठते हैं और वो मार के चले जाते हैं। कल एक इन्होंने मुजाहिद जो है उसको शहीद कर दिया था, मगर उसकी अभी तक कोई फुटेज, कोई ख़बर सामने नहीं आई। ये हालात इन्होंने कर दिए और उसके साथ साथ नाजरीन इनको एक मार और पड़ चुकी हुई है। अब एक एल ओ सी और एल ए सी के ऊपर सेम मैकेनिज्म की, सेम सेम टेक्नोलॉजी की डिप्लॉयमेंट हो चुकी हुई है, जो इस वक्त बहुत बड़ा मसला बन चुका हुआ है इंडिया के लिए। और ये इस वक्त हर जगह से, हर लिहाज से इस तरह जलील हो गए हैं, इस तरह फंस चुके हुए हैं। एक जगह पे इनको चाइना पड़ा हुआ है, दूसरी जगह पे बांग्लादेश का इशू इनके ख़िलाफ़ उठ चुका है, तीसरी जगह पे एल ओ सी का इनके ख़िलाफ़ इशू है, चौथी जगह पे इन्होंने जो किसानों के साथ पंगा ले लिया, जिन्होंने रेल रोको तहरीक चला दी। उसके बाद आगे चलें तो उसके अंदर kashmir के अंदर आप जो गजनवी फोर्स हरकत थ्री वन थ्री इनके साथ कर रही है, इनको समझ ही नहीं आ रही इस वक्त कि हम अपनी फ़ौज डिप्लॉय कहाँ करें, किसको कहाँ भेजें, कौन सी चीज़, कौन सा असला, बारूद, बम कहाँ भेजें, क्या करें। ये मुख्तलिफ, ये अजीब किस्म से परेशान हो गए हैं और इनकी परेशानी में नाजरीन आज इजाफ़ा इस तरीके से हो गया है कि कल जो मॉस्को के अंदर एक इंतहाई अहम बैठक थी कि जिनके अंदर इन वेलों को भी बुला लिया गया था, उस बैठक के बाद पाकिस्तान के foreign minister Shah Mehmood Qureshi, D G I S I और बहुत बड़ी सीनियर लीडरशिप अफगानिस्तान पहुंच चुकी है, जिनका वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर अमीर खान मुत्तकी ने इस्तकबाल किया, बहुत अच्छे तरीके से उनको welcome किया और इस वक्त वो वहाँ पे मौजूद हैं। नाजरीन, ये सारे आज की डिस्कशन के टॉपिक्स हैं, इनको चल के आगे डिस्कस करते हैं। पर सबसे पहले मेरे आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल जाए। नाजरीन, यहाँ पे एक बड़ी अहम जो खबर इंडिया की तरफ से आई है, इंडियन सेंटर ने जो इनका सेंटर है दिल्ली, उन्होंने Modi सरकार ने फ़ैसला किया है कि वो 20 से 25 मज़ीद कंपनीज इजाफी नफरी सी आर एफ की जो है, सॉरी सी आर पी एफ की जो है वो अब मकबूजा वादी के अंदर डिप्लॉय करेंगे। ये पुलिस है जो जिसको कहते हैं सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स है, इसको वहाँ पे डिप्लॉय करेंगे। जो वहाँ पे इंडियन फोर्सेस मौजूद हैं, इंडिया की पुलिस वहाँ पे मौजूद है, उनके साथ ये वहाँ पे उनकी हेल्प करेंगे। उसके अलावा यहाँ पे इन्होंने बख्तर बंद गाड़ियाँ, रॉकेट लॉन्चर्स, हेलीकॉप्टर और पता नहीं क्या क्या कुछ इन्होंने वहाँ पे भिजवा दिया है। वो छोटा सा टोला इनके हाथ में नहीं आ रहा जिसने इनकी नाक में शदीद इस वक्त दम करके रख दिया है। उन्होंने इनके पूरे स्पाई नेटवर्क को इस वक्त kashmir के अंदर तबाह कर दिया, जो इन्होंने पता नहीं कितने साल की मेहनत से वहाँ पे स्पाइज बनाए थे। इन बेवकूफ़ों ने किसी को हरियाणा से पकड़ के लाए थे, किसी को उत्तर प्रदेश से पकड़ के लाए थे, किसी को पंजाब से लेकर आए थे, किसी को राजस्थान से लेकर आए थे। ये वहाँ पे स्पाई करते थे, वहाँ पे उनके बारे में बताते थे, कामयाब ही हुए। मगर आप क्या समझते हैं कि वहाँ के कश्मीरी और कश्मीरी मुजाहिदीन इतने बेवकूफ़ हैं कि वो नॉन लोकल्स को पहचानेंगे नहीं, उनको पता नहीं चलेगा ये रेड़ी लगा के जो बंदा बैठा हुआ है ये क्यों बैठा हुआ है। दस से बारह दिनों के अंदर उन्होंने इनकी नाक में इतना शदीद दर्द कर दिया, इतना शदीद दम कर दिया इन्होंने कि ये बुखलाहट में इनको समझ ही नहीं आ रही कि क्या करें। और अब सी आर पी एफ की इन्होंने डिप्लॉयमेंट कर दी। और इस वक्त नाजरीन एल ओ सी पाकिस्तान की तरफ से हाई अलर्ट है और इनको एक और परेशानी का जो सामना है, जो कुछ दिन पहले नाजरीन बड़ी खुशाइन खबर थी पाकिस्तान के अंदर, जो एस फोर हंड्रेड का रोना हिंदुस्तान रो रहा था, जो चाइना ने डिप्लॉय कर दिया था और हिंदुस्तान भीख मांग रहा था एस फोर हंड्रेड की और एस फोर हंड्रेड उनको नहीं मिल रहा था। पाकिस्तान ने एच क्यू नाइन ले लिया, चाइना ने एच क्यू नाइन पाकिस्तान को खामोशी से दिया, कोई खबर लीक आउट नहीं हुई। और जिस दिन इसकी इंडक्शन थी पाकिस्तान एयर डिफेंस के अंदर, उसी दिन ये खबर निकली। Army chief general Qamar Javed Bajwa वहाँ पे गए, उन्होंने इसके इंडक्शन की। तो नाजरीन जो अहम खबर है वो इस वक्त ये है कि दोनों फ्रंट से इनको अब एच क्यू नाइन का सामना करना पड़ेगा। जी नाजरीन, खबर यही है कि पाकिस्तान ने भी एच क्यू नाइन जो है वो एल ओ सी के ऊपर डिप्लॉय कर दिए हैं और एच क्यू नाइन चाइना ने एल ए सी के ऊपर डिप्लॉय कर दिए हैं। अब छोटा सा मैं आपको इन्फॉर्मेशन एच क्यू नाइन के बारे में दे दूं, ये मीडियम टू लॉन्ग रेंज हथियार ले जाने वाला ये मिसाइल सिस्टम है। 120 किलोमीटर की इसकी रेंज है और 90 किलोमीटर तक ये अपने हदफ को 90 किलोमीटर तक ट्रैक करता है। और हिंदुस्तान ने जिस वक्त चाइना ने इसको अभी डिप्लॉय कर दिया अपना, तो इंडिया ने ये बात बोली कि ये हमारे हेलीकॉप्टर्स और हमारे जहाज़ों के लिए ख़तरा है, एस फोर हंड्रेड भी ख़तरा है, उसके साथ साथ एच क्यू नाइन जो है ये हमारे छोटे जहाज़ों और हेलीकॉप्टर्स के लिए सबसे बड़ा ख़तरा है। और ये सबसे बड़ा ख़तरा इनको जो है इस वक्त इनके सामने आगे खड़ा हो गया है कि दोनों फ्रंट्स के ऊपर जो ये बात करते थे we are ready for two frontal war, तो दोनों फ्रंट्स पे एक ही चीज़ आगे खड़ी हो गई है। और अब देखते हैं कि ये एच क्यू नाइन का बदला एच क्यू नाइन से किस तरीके से ये बचते हैं और किस तरह बच के निकलते हैं। और नाजरीन, जिस तरीके से आपने थंबनेल के अंदर पढ़ा होगा, अफगान तालिबान जो अफगान हुकूमत है उन्होंने बहुत बड़ी कामयाबी समेट ली है। एक दिन पहले मॉस्को के अंदर जो दस रीजनल पावर्स हैं इस रीजन की, जो दस बड़ी रीजनल पावर्स जिनको कहा जाता है, जिसमें सबसे बड़ी पावर्स तो इसके अंदर पाकिस्तान है, रशिया है, चाइना है और इंडिया भी है, ठीक है, मान लेते हैं इस बात को भी। उसके अलावा जी इसके अंदर ईरान शामिल था, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान और उज़्बेकिस्तान। इन्होंने मॉस्को के अंदर एक मीटिंग की और उस मीटिंग के अंदर इन्होंने अफगान तालिबान को वहाँ बुलाया गया था, उनसे बैठ के मीटिंग की गई और ये रीजनल पावर्स ने एक लिहाज से तालिबान को एक्सेप्ट कर लिया, क्योंकि किसी मुल्क को या उसकी हुकूमत को जब तक नाजरीन उसके रीजनल, उसके हमसाया ममालिक ही एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो इंटरनेशनली किसी लॉबी में उसको किस तरीके से एक्सेप्ट किया जाएगा। ह्यूमैनिटेरियन एड्स के ऊपर इनको एक्सेप्ट किया गया है, इनको हर किस्म की दवाइयाँ, खुराक, खाना पीना, education, medical equipment, each and everything इनको दी जाएगी। इसमें दस ममालिक मुत्तफ़िक हुए और जो इनसे डिमांड की गई, अफगानिस्तान से डिमांड की गई, उसके अंदर डिमांड नाजरीन यही थी कि आप लोग आईसिस, दाइश इनके ख़िलाफ़ ऑपरेशंस करेंगे। और जिस तरीके से अफगान हुकूमत ने उधर कहा था कि हम नहीं चाहते कि अफगानिस्तान आइसोलेट हो, तो इस चीज़ को उधर एक्सेप्ट किया गया कि जो अफगान हुकूमत है उसको आइसोलेट नहीं किया जाएगा। मगर उसके अगले दिन ही, आज के दिन भी फिर से हिंदुस्तानी मीडिया की गोदी मीडिया, जो कह लें Modi का गोदी मीडिया, उसकी चीखें निकल गई हैं। हमारे फॉरेन मिनिस्टर shah mehmood qureshi इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर हैं, हाई लेवल मीटिंग और हाई लेवल टॉक्स चल रही हैं। इससे पहले कतर के लोग वहाँ पे गए, उज़्बेकिस्तान के लोग गए, उसके बाद shah mehmood qureshi साहब गए। और सबसे अहम बात जिससे हिंदुस्तानी मीडिया की चीखें निकल रही हैं नाजरीन, सबसे मज़े की बात कि D G I S I general Faiz जो हैं वो भी इस मुलाकात में, उस मीटिंग में वहाँ पे गए हैं। अमीर खान मुत्तकी ने वहाँ पे उनको वेलकम किया है। आ, सुनने में आ रहा है कि हमारे एफ बी आर, नैब के, नादरा के और इस तरह कस्टम्स और जितने बड़े बड़े सेटअप्स होते हैं गवर्नमेंट को चलाने के लिए, उनके जो हेड्स हैं वो भी साथ गए हैं। हो सकता है कि ये किसी रनिंग प्रोसेस के अंदर कोई मीटिंग हो गई पाकिस्तान की तरफ से कि जिस तरीके से अभी कतर और टर्की मिलके इनका एयरपोर्ट ऑपरेशंस को ऑपरेट कर रहे हैं, इस तरह पाकिस्तान कोई हेल्प ऑफर कर रहा है, इनको ऑफर करने जा रहा है, या उन्होंने इस चीज़ के ऊपर कोई डिमांड की गई है, तो अब आने वाले वक्त पे पता चलेगा कि वहाँ पे हालात किस तरीके से नॉर्मलाइज और किस तरीके से बेहतर होते हैं। अभी तो इनका हिंदुस्तान का चीखें मारने और रोने का टाइम है, रोने देते हैं, जितनी देर ये रोएंगे हमें मज़ा आएगा। नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा आपको मेरी वीडियोस कैसी लग रही हैं। इंशाल्लाह जल्द नई वीडियो नए टॉपिक के साथ मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।